नमस्कार दोस्तों, हमारी एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Paytm अकाउंट यानी Paytm business account को रीएक्टिव कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जैसे कि पहले आप अपने Paytm business account को डीएक्टिव कर दिए होंगे तब आप क्यूआर पेमेंट नहीं ले सकते थे, लेकिन अब आपको मैं बताऊंगा कि आप अपने Paytm business account को रीएक्टिव कैसे कर सकते हैं और पुनः मर्चेंट अकाउंट बना के आप क्यूआर पेमेंट ले सकते हैं। तो बने रहे वीडियो के लास्ट तक। चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। तो जैसा कि दोस्तों मैं अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर आ चुका हूं। यहां से अब क्या करना है, हमें paytm ऐप पे चलना है और वहीं मैं आपको लाइव करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए हम पहले अपने paytm ऐप पर चलते हैं। जैसे कि हमने paytm ऐप को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आपके सामने यहाँ पे देखिए एक लेफ्ट साइड में ऊपर एक ये आइकन बना होगा। यहाँ पे जो आपने प्रोफाइल लगाया होगा तो यहाँ पे आपको सिंपली दिख रहा होगा। सिंपली आपको क्या करना है, इसी आइकन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये दो ऑप्शन आ जाएंगे। तो सिंपली यहाँ पे देखिए एक पर्सनल का ऑप्शन आएगा, एक बिजनेस का ऑप्शन आएगा। तो आपको बिजनेस अकाउंट को रीएक्टिव करना है तो आपको बिजनेस वाले पर क्लिक कर देना है। जैसे बिजनेस वाले पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे व्यू क्यूआर का एक ऑप्शन आएगा, तो आपको व्यू क्यूआर पर क्लिक कर देना है। जैसे आप व्यू क्यूआर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सामने क्यूआर ओपन होने की कोशिश करेगा, लेकिन ये ओपन नहीं हो पाएगा। तो आपको यहाँ पे एक डिस्प्ले पर एक कहीं भी यहाँ पे टच कर देना है। जैसे आप इसे टच करेंगे तो ये हट जाएगा। हटने के बाद देखिए यहाँ पे ये आपका बिजनेस यानी कि मर्चेंट अकाउंट खुल के आ जाता है। यहाँ पर देख लीजिए यहाँ के पेमेंट्स एंड सेटल का एक ऑप्शन है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है क्योंकि ये Paytm business account है। यहाँ पर कुछ मर्चेंट सेकंड सेटिंग भी दी गई है, paytm लिंक्स भी कुछ दिए गए हैं। तो आपको क्या करना है, आपको Paytm business account को रीएक्टिव करने के लिए आपको यहाँ पे देखिए एक्टिव नाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप एक्टिव नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पे आ गया है। यहाँ पर देखिए reactive your account and start accepting payments, यहाँ पर देखिए ये लिख के आ जाता है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए यहाँ पे ये all in one Q R, मतलब आप किसी भी ऐप से, फ़ोन पे, गूगल पे, किसी से भी पेमेंट इस पर कर सकते हैं। और यहाँ पर देख लीजिए accept payment and zero percent fee from wallet and UPI, मतलब आप वॉलेट से भी पेमेंट करेंगे तो भी आपको कोई चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। आप यूपीआई से करेंगे तो वहाँ से भी कोई चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ये रियल टाइम्स सेटलमेंट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख लीजिए यहाँ पे लगभग तो थ्री टाइम डेज लग जाते हैं कभी-कभी सेटल होने में, लेकिन ये लगभग एक दिन में ही पेमेंट सेटल हो जाती है जब आप इससे पेमेंट लेते हैं। तो आपको क्या करना है, अब इसको आपको एक्टिव करने के लिए तो आपको यहाँ पे देखिए एक प्रोसीड का एक ऑप्शन है, सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप प्रोसीड वाले पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे देख लिए लिख के आ गया है, congratulation your merchant account has been reactive, you can accept payment now. यहाँ पे देख लिए मैसेज भी आ गया है हमारे मोबाइल पर और यहाँ पर ये एक्टिवेट भी हो गया है। यहाँ से अब आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सारी आपको पेमेंट दिखाई देंगी और उसके बाद यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे सेटलमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी आपकी पेमेंट हुई होंगी उसको वो भी आपको यहाँ सेटलमेंट में दिखाई देंगी। और अब आपको पेमेंट लेने के लिए यहाँ पर व्यू क्यू आर पर क्लिक कर देना है। जैसे आप व्यू क्यू आर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सामने देखिए क्यू आर ओपन होके आ जाता है। इसे आप यहाँ पे डाउनलोड करके प्रिंट करके अपने दुकान पर भी चिपका सकते हैं, जहाँ भी चिपकाना चाहें चिपका सकते हैं। एंड देखिए यहाँ पे एक्टिवेट क्यू आर का एक ऑप्शन यहाँ पर भी दिया गया है, तो सिंपली इस पर क्लिक करके आप एक्टिवेट क्यू आर कर सकते हैं। वो फाइबर वाला आपके यहाँ पे डिलीवर कर दिया जाता है। तो यहाँ से आप देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है आपके पास शेयर क्यू आर, तो यहाँ से आप क्यू आर को भी शेयर कर सकते हैं। एंड यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये साउंड बॉक्स का भी ऑप्शन है, तो यहाँ पे साउंड बॉक्स भी ये आप बाई कर लेते हैं। उसके बाद आप जब भी पेमेंट लेंगे तो वहाँ उसमें भी एक साउंड भी आएगा कि इतने रुपए की पेमेंट उसमें हो गई है। तो इस तरीके से आप इसे एक्टिव कर सकते थे। तो ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें।